Hello everyone and welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में अपन ने जो सीरीज स्टार्ट कर रखी है उसमें दो पार्ट आपको ऑलरेडी प्रोवाइड हो चुके हैं, जिसमें पहले पार्ट में अपन ने पढ़ा था कि सिंधु घाटी सभ्यता की खोज कहाँ से हुई थी, इसकी उद्भव कहाँ से हुआ था, इसका कालक्रम कौन सा था। दूसरे वीडियो में अपन ने इसकी विशेषताओं के बारे में पढ़ा है। कुछ और भी विशेषताएँ रह गई हैं जो मैं अभी आपको इसी वीडियो में बताने वाला हूँ और ये इस सीरीज़ का वीडियो तीसरा है। तो इस वीडियो में अपन बात करेंगे सिंधु घाटी सभ्यता के जो भी स्थल मिले हैं वो स्थल कौन-कौन सी नदियों के किनारे हैं, सबसे पहले उसके बारे में बात करेंगे और उन स्थलों की खोज किसने की है, ये दोनों चीज़ मैं आपको ट्रिक के माध्यम से बताने वाला हूँ। इसके बाद में सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड जो कुछ और भी विशेषताएं रह गई हैं वो अपन आज इसी वीडियो में कवर करके इस सिंधु घाटी सभ्यता को आज अपन ख़त्म करने वाले हैं। तो इस वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखना। देखिए आज का सेशन शुरू करें तो सिंधु घाटी सभ्यता के स्थल और इससे संबंधित जो नदियां हैं उसके बारे में बात करें तो एक ट्रिक है, इसके माध्यम से आप इसको याद कर सकते हो। ट्रिक इस तरीके से है कि लोभी नाम की एक मौसी है, उसका हरा कंघा रमा ने ले लिया तो वो रोष में आ गई, यानी कि लोभी मौसी है वो गुस्से में आ गई और उसे बस ने कुचल दिया। इस तरीके से ये एक ट्रिक है, लोभी मौसी का हरा कंघा रमा ने ले लिया तो वो रोष में आ गई और उसे बस ने कुचल दिया। अब देखिए लोभी जो शब्द है इसमें ल से क्या हो गया लोथल और भय से क्या हो गया भोगवा नदी, यानी लोथल नाम का जो स्थल है वो कौन सी नदी के किनारे है, भोगवा नदी के किनारे है। लोभी मौसी मैं से मोहनजोदड़ो जो शब्द है वो कौन सी नदी के किनारे है, सिंधु नदी के किनारे है। लोभी मौसी का हरा कंगा, हरा में देखिए है जो शब्द है उससे हड़प्पा सभ्यता हो जाएगा। हड़प्पा नाम का जो स्थल है, हड़प्पा कौन सी नदी के किनारे मिला है, रावी नदी के किनारे स्थित है। उसके बाद में देखिए कंगा कैसे कालीबंगा, और कालीबंगा कौन सी नदी के किनारे है, घग्गर नदी के किनारे है। ये राजस्थान का जो श्री गंगानगर और हनुमानगढ़ का जो जिला है वहाँ पर कालीबंगा सभ्यता से रिलेटेड मैंने आपको एक अलग से भी वीडियो प्रोवाइड करवा रखा है, जिसमें कालीबंगा से कौन-कौन सी वस्तुएं प्राप्त हुई हैं, कौन-कौन से प्रमुख मोहरें प्राप्त हुई हैं, वो सारी मैंने कालीबंगा वाले वीडियो में बताई हैं, तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट जो शब्द आपको दे रखा है वो रमा, र से रंगपुर और मैं से मांदिर। रंगपुर जो स्थल है वो मांदिर नदी के किनारे है। रोस में र से रोपड़ और स से सतलज, यानी कि रोपड़ जो स्थल है वो सतलज नदी के किनारे है। बस में ब, ब से बनवाली, इसे बनवाली भी बोलते हैं और इसे वनमाली भी बोलते हैं। और ये कौन सी नदी के किनारे है, सरस्वती नदी के किनारे स्थित है। तो आप चाहें तो इस चीज़ का स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं इस ट्रिक का, वरना आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं ताकि भविष्य में आपको ये काम आ जाए। अब देखिए बात करते हैं प्रमुख स्थलों के खोजकर्ताओं के बारे में। तो प्रमुख स्थलों के खोजकर्ताओं की ट्रिक कुछ इस तरीके से है कि रोय का बीबी लोरा हंस के मरा, रोय का बीबी लोरा हंस के मरा, इसमें शब्द है रोय, तो रह से रोपड़, और रोपड़ नाम का जो स्थल है उसकी खोज किसने की थी, यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा की गई है। कल भी मैंने आपको जो पार्ट सेकंड का वीडियो प्रोवाइड करवाया था इसमें सिंधु घाटी सभ्यता में, उसमें मैंने आपको बताया था रोपड़ शब्द है वो किसके द्वारा खोजा गया है, यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा खोजा गया है।
बाद में देखिए रोए का बीवी, इन दोनों शब्दों को आपको एक साथ में लेना है। का बीवी, कैसे कालीबंगा और बीबी का मतलब बीबी लाल और वी के थापर, इन दोनों के द्वारा कालीबंगा जो स्थल है उसकी खोज की गई थी। उसके बाद में लोरा, लोरा में देखिए ल से लोथल हो गया और इस र से क्या हो गया रंगनाथ राव, यानी कि लोथल जो स्थल है उसकी खोज किसके द्वारा की गई थी? रंगनाथ राव के द्वारा की गई थी। और ये हंस और मरा, ये हड़प्पा और मोहनजोदड़ो वाला तो आपको वैसे भी याद होना चाहिए। है से हड़प्पा और स से साहनी, साहनी यानी कि पूरा नाम है दयानाम, दयाराम साहनी और इसका, इसको बोलते हैं राय बहादुर दयाराम साहनी, इसकी फुल फॉर्म होती है। तो हड़प्पा नाम का जो स्थल है वो राय बहादुर दयाराम साहनी के द्वारा खोजा गया है। वहीं मोहनजोदड़ो की बात करें तो मोहनजोदड़ो जो स्थल है वो राखल दास बनर्जी के द्वारा खोजा गया है। तो आप चाहें तो इस ट्रिक का स्क्रीनशॉट ले सकते हैं ताकि भविष्य में आपको ये काम आ जाए। अब देखिए अपन बात करते हैं सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड जो प्रमुख स्थल खोजे गए हैं, इसमें कौन-कौन से स्थल से कौन-कौन सी चीज़ें प्राप्त हुई हैं उसके बारे में देखिए अपन बात करते हैं। देखिए प्रमुख हड़प्पाकालीन स्थलों के बारे में बात करें तो सबसे पहले बात करते हैं हड़प्पा स्थल, यानी सिंधु घाटी सभ्यता में जो स्थल खोजे गए हैं उसमें हड़प्पा जो स्थल खोजा गया था रावी नदी के किनारे। तो सबसे पहला पॉइंट तो यही है, यह रावी नदी के किनारे है और 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा इसकी खोज की गई थी। शंख का बना हुआ बेल यहाँ पर मिला है, नटराज की आकृति वाली एक मूर्ति यहाँ से प्राप्त हुई है और पैर में सांप दबाए गरुड़ का चित्र यहाँ पर मिला है और एक मछुआरे का चित्र भी यहाँ से प्राप्त हुआ है। एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि सिर के बल खड़ी एक नग्न स्त्री जिसके गर्भ से पौधा निकला हुआ है, इस तरीके से एक चित्र है वो यहाँ से प्राप्त हुआ है। तो ये प्रमुख कुछ चीज़ें हैं जिसमें रावी नदी के किनारे स्थित है। 1921 में दयाराम साहनी के द्वारा इसकी खोज की गई थी। शंख का बना हुआ बेल मिला है, नटराज की आकृति वाली मूर्ति प्राप्त हुई है, पैर में सांप दबाए एक गरुड़ का चित्र है, मछुआरे का चित्र प्राप्त होता है और सिर के बल खड़ी एक नग्न स्त्री का चित्र जिसके गर्भ से एक पौधा दिखाई दे रहा है। ये प्रमुख कुछ चीज़ें हैं जो कि हड़प्पा स्थल है वहाँ से प्राप्त हुई हैं। बात करें मोहनजोदड़ो की, मोहनजोदड़ो जो सब स्थल है वो सिंधु नदी के किनारे स्थित है। इसके अलावा 1922 में राखल दास बनर्जी के द्वारा इसकी खोज की गई थी। भवन पक्की ईंटों से बने हुए हैं यहाँ पर और सीढ़ी का साक्ष्य मिला है। सिंधु घाटी सभ्यता में सीढ़ी का साक्ष्य कहाँ से मिला है? मोहनजोदड़ो से मिला है। प्रवेश द्वार है वो गली में खुलते हैं। इसके कांस्य की एक नर्तकी की बनी मूर्ति यहाँ से प्राप्त हुई है और एक श्रृंगी पशु आकृति वाली मोहर भी मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुई है। मोहनजोदड़ो कौन सी नदी के किनारे है? सिंधु नदी के किनारे स्थित है। 1922 में राखल दास बनर्जी के द्वारा इसकी खोज की गई थी। यहाँ के जो भवन है वो पक्की ईंटों से बने हुए हैं। सीढ़ी का साक्ष्य यहाँ से मिला है। प्रवेश द्वार है वो गली की तरफ खुलते हैं, यानी कि मुख्य सड़क की ओर नहीं खुलते हैं। इसके अलावा कांस्य की बनी एक नर्तकी की मूर्ति यहाँ से प्राप्त हुई है।
एक सरंगी पशु आकृति वाली मोहरें यहाँ से प्राप्त हुई हैं और इसे मौत का टीला भी कहा जाता है, जैसा कि मोहनजोदड़ो शब्द से ही स्पष्ट है। और मोहनजोदड़ो एक मूवी भी आई थी ऋतिक रोशन की, अगर आपने वो देखी है तो मृतकों का टीला, मौत का टीला इसे क्यों कहा जाता है वो देखकर आप समझ गए होंगे। देखिए नेक्स्ट स्थल के बारे में बात करें तो लोथल स्थल भोगवा नदी के किनारे है सबसे पहले तो यही, और गुजरात में स्थित है। ये एक बंदरगाह है लोथल, और गोदीवाड़ा के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। चावल एवं बाजरा के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? लोथल नाम के स्थल से प्राप्त हुए हैं। दो मुंह वाले राक्षस के अंकन वाली एक मुद्रा भी लोथल से प्राप्त हुई है। पंचतंत्र की चालाक लोमड़ी का अंकन लोथल से प्राप्त हुआ है और ममी का उदाहरण भी यहीं से प्राप्त हुआ है। बतख, बारहसिंगा, गोरिल्ला के अंकन वाली मुद्रा भी लोथल नाम के स्थल से प्राप्त हुई है। तो लोथल और मोहनजोदड़ो काफ़ी इंपॉर्टेंट है सिंधु घाटी सभ्यता के दृष्टिकोण से, जिसमें मोहनजोदड़ो की खोज है वो राखलदास बनर्जी के द्वारा की गई थी। और लोथल नाम का जो स्थल है वो सबसे पहले तो भोगवा नदी के किनारे है, एक बंदरगाह है, गुजरात में स्थित है, गोदीवाड़ा के साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, चावल और बाजरा के साक्ष्य प्राप्त हैं, दो मुँह वाले राक्षस वाले अंकन की यहाँ से एक मुद्रा मिली है और पंचतंत्र की चालाक लोमड़ी का अंकन यहाँ से प्राप्त हुआ है, ममी का उदाहरण यहाँ से प्राप्त हुआ है, बतख, बारहसिंगा, गोरिल्ला के अंकन से बनी हुई कुछ मुद्राएं यहाँ से मिली हैं। बात करें कालीबंगा की, तो वैसे तो मैं कालीबंगा के बारे में ऑलरेडी आपको वीडियो प्रोवाइड करवा चुका हूं, लेकिन फिर भी कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य फिर से देख लीजिए। घग्गर नदी के किनारे ये राजस्थान में स्थित है। इसका शाब्दिक अर्थ यानी कि कालीबंगा का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? काली चूड़ियाँ होता है। प्राक हड़प जो हड़प्पा है और विकसित हड़प्पा दोनों के साक्ष्य यहाँ से मिले हैं। जुते हुए खेत और सरसों के साक्ष्य यहाँ से कालीबंगा से मिले हैं। एक सींग वाले देवता के साक्ष्य कालीबंगा से मिले हैं और कपाल में छेद वाले बालक का शव यहाँ से प्राप्त हुआ है, जो कि एक शल्य चिकित्सा का काफ़ी अच्छा उदाहरण माना जाता है। तो कालीबंगा से ये कुछ प्रमुख चीज़ें हैं जो कि खुदाई के दौरान प्राप्त हुई हैं। बात करें चन्हुदड़ो की, तो मनके बनाने का कारखाना यहाँ से प्राप्त हुआ है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मनके बनाने का कारखाना कहाँ से प्राप्त हुआ है? चन्हुदड़ो से प्राप्त हुआ है। ईंटों के ऊपर बिल्ली का पीछा करते हुए कुत्ते के पैरों के चिन्ह यहाँ से प्राप्त हुए हैं। कहाँ से? चन्हुदड़ो से। तो ये दो प्रमुख चीज़ें हैं जो कि चन्हुदड़ो से प्राप्त हुई हैं। फिर नेक्स्ट बात करें तो बनवाली, बनवाली या इसे बनवाली के नाम से भी जानते हैं, हरियाणा के हिसार जिले में यह स्थित है और अच्छे किस्म के जौ की प्राप्ति यहाँ से हुई है। अच्छे किस्म के जौ के साक्ष्य यहाँ से मिले हैं। हल्की आकृति वाला एक खिलौना कहाँ से मिला है? बनवाली से मिला है। इसके अलावा रोपड़, रोपड़ जो स्थल है वो पंजाब में सतलज नदी के किनारे स्थित है। जैसा कि मैंने आपको ट्रिक में बताया था कि लोभी मौसी का हरा कंघा रमा ने ले लिया तो वो रोस में आ गई और उसे बस ने कुचल दिया। तो जहाँ अपन ने रोस शब्द देखा था ना, वहाँ से र से रोपड़ और स से सतलज नदी। तो ये कौन सी नदी के किनारे है? सतलज नदी के किनारे है पंजाब में। और मानव के साथ में कुत्ते के दफनाए जाने का साक्ष्य यहाँ से प्राप्त हुआ है। तो ये रोपड़ से। बाद में धोलावीरा, गुजरात के भरूच जिले में ये स्थित है और जल प्रबंधन के 16 जलाशयों की प्राप्ति यहाँ से हुई है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। धोलावीरा से जो जल प्रबंधन का एक अच्छा डेवलपमेंट का उदाहरण है वो सिंधु घाटी सभ्यता में धोलावीरा में देखा जा सकता है। बाद में बात करें सुरकोटदा, तो ये भी गुजरात के कच्छ में स्थित है। सबसे ज़्यादा आज़ादी के बाद में सबसे ज़्यादा स्थल सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड कौन से राज्य में खोजे गए हैं, तो गुजरात इसका आंसर होगा। और वास्तव में गुजरात में बहुत ज़्यादा स्थल खोजे गए हैं। कच्छ के में ये स्थित है और शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के साथ से यहाँ पर सुरकोटदा में मिले हैं। घोड़े की अस्थियाँ यहाँ पर सुरकोटदा में प्राप्त हुई हैं। तो ये कुछ प्रमुख स्थल थे। अब देखिए बात करते हैं जो अपनी सिंधु घाटी सभ्यता है, जिसको हड़प्पा सभ्यता के नाम से अपन जानते हैं, उसके पतन के क्या क्या कारण थे। तो एक कारण माना जाता है पारिस्थितिकी असंतुलन। पारिस्थितिकी असंतुलन के कारण सिंधु घाटी सभ्यता का पतन हुआ था, ये कुछ इतिहासकार मानते हैं। देखिए पतन क्यों हुआ था, ये अलग-अलग इतिहासकारों के द्वारा अलग-अलग मत दिया गया है, इसलिए अपन एक पर्टिकुलर शब्द को लेकर नहीं बैठे रह सकते कि इसी कारण सिंधु घाटी सभ्यता का, हड़प्पा सभ्यता का पतन हुआ था। तो अलग-अलग इतिहासकारों के द्वारा अलग-अलग मत दिया गया है, जिसमें कुछ कहते हैं कि ये पारिस्थितिकी असंतुलन के कारण सिंधु घाटी सभ्यता है उसका अंत हुआ था, इसका पतन हुआ था। घग्गर का सूखना यानी कालीबंगा जो सभ्यता है, कालीबंगा जो स्थल है वहाँ से घग्गर नदी प्रवाहित होती थी श्रीगंगानगर और हनुमानगढ़ के जिले में, वो सूखने के कारण हड़प्पा सभ्यता, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन का एक प्रमुख कारण माना जा सकता है। इसके अलावा नदी मार्ग में परिवर्तन, जो नदियाँ यहाँ पर बहती थी उन्होंने अपना मार्ग बदल लिया है, जिसके कारण भी सिंधु घाटी सभ्यता है वो धीरे धीरे विलुप्त हो गई। बाढ़ का आना, अचानक बाढ़ आ गई थी, ये तो आप मोहनजोदारो जो मूवी है उसमें भी देख सकते हैं कि जो बाढ़ किस तरीके से आने के बाद में सिंधु घाटी सभ्यता है वो यहाँ पर ख़त्म हो जाती है। और अधिकांश का जो इतिहासकार हैं वो इसी कारण को, बाढ़ के आने के कारण को ही सिंधु घाटी सभ्यता के विलुप्त होने का कारण मानते हैं। जल प्लावन, जल प्लावन को भी एक कारण माना जा सकता है। बाह्य आक्रमण, और ये भी कुछ हद तक बहुत सही है देखा जाए तो। बाह्य आक्रमण यानी कि जो यूरोपीय सभ्यता के जो लोग थे उनके आक्रमण के द्वारा सिंधु घाटी सभ्यता के विलुप्त होने का एक कारण माना जाता है। प्रशासनिक शिथिलता है वो भी हड़प्पा सभ्यता के पतन के कारण माना जाता है। और जलवायु में परिवर्तन होना भी सिंधु घाटी सभ्यता के पतन के कारणों में से एक है। तो ये कुछ प्रमुख कारण जो कि हड़प्पा सभ्यता या फिर सिंधु घाटी सभ्यता है उसके पतन के कारण बनते हैं। अब देखिए बात करते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से हड़प्पाकालीन नगरों का क्रम। कभी-कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि सिंधु घाटी सभ्यता में जो भी स्थल मिले हैं उसमें सबसे बड़ा स्थल कौन सा है और दूसरे नंबर पर कौन सा आता है, तीसरे नंबर पर कौन सा आता है, इस तरीके से, या फिर चार पांच स्थलों का आपको नाम दे देता है और आपसे पूछा जाता है कि इनको बड़े से छोटे के क्रम में दर्शाइए या फिर छोटे से बड़े के क्रम में दर्शाइए। तो अगर आपको पता होगा तभी तो आप ये क्वेश्चन कर पाओगे ना। तो देखिए सबसे बड़ा जो स्थल है वो है मोहनजोदड़ो।
मोहनजोदड़ो, उसके बाद में दूसरा स्थल है वो हड़प्पा, बड़े के क्रम में है, उससे छोटा है बाद में कौन सा? धोलावीरा, और सबसे छोटा इनमें से कौन सा है? कालीबंगा। तो ये बड़े से छोटे के क्रम में है, चार पांच मैंने आपको बता दिए हैं, इन्हीं में से अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से पुटअप किया जाता है, तो इनको आप ध्यान में रखना। मोहनजोदड़ो जो स्थल मिला है सिंधु घाटी सभ्यता की खुदाई के दौरान, ये प्राप्त सभी स्थलों में सबसे बड़ा है। एक पॉइंट नोट करने योग्य यह है कि धोलावीरा भारत में स्थित सबसे बड़ा हड़प्पाकालीन स्थल है। भारत में स्थित जो हड़प्पाकालीन स्थल है, सिंधु घाटी सभ्यता में खोजा गया स्थल है, वो सबसे बड़ा कौन सा है? धोलावीरा है। मोहनजोदड़ो है वो भारत में नहीं है, पाकिस्तान में है, इसलिए धोलावीरा का जो पॉइंट है वो अलग से बनता है, ये भी आप ध्यान में रखना, इसको स्टार मार्क कर लेना, नोट डाउन कर लेना। तो ये सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य और बनते थे जिसके बारे में अभी अपन ने बात की है। इसके पतन के क्या क्या कारण है, सिंधु घाटी सभ्यता में कौन कौन से स्थलों की खोज की गई थी, जिसमें कौन कौन से स्थल से कौन कौन से कहाँ कहाँ के साक्ष्य मिले हैं, किस किस चीज़ के, वो अपन ने बात कर ली है। तो ये कंप्लीट वीडियो आपके स्टडी के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट रहेगा। अब अपन मैं आपको कुछ एमसीक्यू भी प्रोवाइड करवाऊंगा जो कि आपकी सिंधु घाटी सभ्यता से रिलेटेड ही रहेंगे। तो जुड़े रहिए हमसे, अपने दोस्तों के साथ में इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिए ताकि उनको भी अपनी स्टडी के अंतर्गत बेनिफिट मिल सके, और सब्सक्राइब करने के साथ में चैनल को इसका बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे ही अपलोड हो तो उसके पास साथ में आपके पास उनका नोटिफिकेशन पहुंच जाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ और भी नए क्वेश्चन आंसर के साथ में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।